नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है technow के लेटेस्ट एपिसोड में। और आज की इस एपिसोड में आपको मिलने वाली हैं पूरे हफ्ते की tech news, यानी कि इस हफ्ते क्या technology के फील्ड में हुआ है, क्या-क्या नई अनाउंसमेंट हुई है, ये सब कुछ आज, आज के इस एपिसोड में आपको पता चलेगा। तो जानने के लिए आप अपने पसंदीदा channel S R J tech world को देखते रहिएगा और tech now सीरीज को एकदम रेगुलर फॉलो करा करिए, क्योंकि यहां पर मिलेगी आपको एकदम अपडेटेड इंफॉर्मेशन। तो फिलहाल देखते हैं कि क्या रहती हैं इस हफ्ते की खबरें। तो दोस्तों यहाँ पर पहली खबर जो निकल कर आती है वो रहती है आपकी फ्लिपकार्ट की तरफ से। फ्लिपकार्ट की अगर बात करी जाए तो यहाँ पर ये 18 से 20 सितंबर के बीच में एक ला रहे हैं बिग सेविंग डेज, जहां पर आपको काफी सारे डिस्काउंट देने की बात कही जा रही है। लेकिन एक चीज मुझे ये समझ में नहीं आ रही है कि भाई अभी दिवाली और नवरात्र ये सब आने वाले हैं और ऐसे में आपको काफी सारी सेल्स वगैरह मिलेंगी, तो क्या इसकी प्राइसिंग और उसकी प्राइसिंग के बीच में डिफरेंसेस होंगे या फिर ये आपको उतना ही डिस्काउंट देने वाले हैं जितना आपको उस, उन सेल में मिलता है। तो मैं तो यहां पर यह कहूंगा कि सेल वेल के चक्कर में ज्यादा ना पड़ा करिए, क्योंकि दिवाली में जब सेल आती है तो वहां पर ईयर प्राइस लो होता है एकदम, यानी कि अगर आप वहां पर खरीदारी करते हैं तो हो सकता है आपको ज्यादा प्रॉफिट हो। लेकिन इसके बावजूद भी अगर आपको एकदम इमरजेंसी आन पड़ी है कि आपको फोन चाहिए या फिर कोई भी इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस आपको बहुत ज्यादा जरूरी है, तो फिर आप जो है इसमें ट्राई मार सकते हैं। यहां पर आपको आईफोन वगैरह में अच्छा खासा डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा, आईफोन एक्सआर में, आईफोन एसई में और साथ साथ ओप्पो रेनो 2 में। और अगर आप चाहते हैं एप्पल के होम पॉड खरीदना तो यहां पर भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा और गूगल होम मिनी भी यहां पर आपको तेईस सौ रुपए में के आसपास लगभग देखने को मिलेगा। प्राइस में डिफरेंसेस हो सकते हैं, आप चेक कर लीजिएगा, लेकिन यहां पर जैसा कि इंटरनेट पे खबरें जो फैली हैं उस हिसाब से तो ये एक खबर रहती है। अपनी नेक्स्ट खबर की तरफ बढ़ते हैं जो कि रहती है आपकी ये ऑनर की तरफ से। तो ऑनर ने अभी बोल दिया है कि वो अपने थर्टी आई मॉडल को लॉन्च कर रहे हैं, जो कि उनका एकदम जो है कमाल का मॉडल होने वाला है, जहां पर वो 48 मेगापिक्सल का कैमरा देने वाले हैं। तो आगे आने वाले समय में अगर हो सकेगा तो मैं इसे अनबॉक्स करूंगा और यहां पर आपको मिल जाएगी चार हजार एम एच की बैटरी और सुपर एमोलेड डिस्प्ले देने की भी भाई बात कही जा रही है। तो क्या-क्या मिलता है, क्या-क्या नहीं मिलता है, ये सब तो आगे आकर पता चलेगा। लेकिन इसकी प्राइसिंग की अगर बात करी जाए तो अभी मतलब सिर्फ इतना बोला जा रहा है कि ये आपको लगभग साढ़े सत्रह से अट्ठारह हजार के आसपास की रेंज में देखने को मिलेगा। इसके वेरिएंट्स भी काफी सारे होंगे, ये तो सीधी सी बात है, तो हो सकता है प्राइस ऊपर नीचे हो, लेकिन फिर भी अगर देखा जाए 48 मेगापिक्सल के हिसाब से प्राइसिंग थोड़ी सी मेरे को ज्यादा लग रही है। बाकी आप कमेंट करके बताओ कि आपके हिसाब से क्या होनी चाहिए। तो ये एक खबर निकल कर आती है। अगली खबर रहती है वो रहती है आपकी वीवो की तरफ से। और दोस्तों वीवो एक के बाद एक नए नए मॉडल लॉन्च कर रहा है। अभी पिछले लगभग चार पांच महीने पहले उसने लॉन्च किया था वी उन्नीस को, और काफी मार्केट में मुझे ऐसा लगा था वो पॉपुलर होगा, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। और अभी आ चुका है वी ट्वेंटी और यहां पर इसके ऐसी की लॉन्चिंग करने वाले हैं ये चौबीस सितंबर को, जो कि अपने आप में एक बड़ी बात रहेगी। और यहां पर एकदम जो है बेहतरीन कैमरा फोन ये लोग देने वाले हैं। तो इस सीरीज में होंगे V twenty, V twenty pro और V twenty S E. तो ये सारे फ़ोन यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे जो कि 24 तारीख के आपको लॉन्च होने वाले हैं। यहाँ पर आपको अल्ट्रा स्लीक डिज़ाइन मिलने वाली है। ओप्पो का एफ सेवनटीन प्रो आपको याद होगा, काफ़ी पतला फ़ोन था, उसकी अनबॉक्सिंग भी करी थी। तो यहाँ पर कुछ उसी तर्ज पर जो है इस फोन को निकाला जा रहा है। एक तरीके से आप ये कह सकते हैं कोई कॉम्पिटिशन में उतारा जा रहा है। तो ये चीज़ आप अपने हिसाब से देख सकते हैं कि अगर आप एक बेहतरीन मतलब एकदम अलग टाइप का फ़ोन चाहते हो तो वीवो के इस मॉडल को ट्राई करके देख सकते हैं। साथ ही अगली खबर यहाँ पर निकल के आती है भाई यहाँ पर Realme 7 की तरफ से। तो अगर आपने Realme 7 की अनबॉक्सिंग ना देखी हो तो उसे जाकर आप एक बार जरूर से देख लीजिएगा। ये मैंने कराई थी, हो सकता है आपको नोटिफिकेशन वगैरह भी आई हो, तो इसीलिए बोलते हैं चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन जरूर दबा दिया करो। और Realme 7 की तरफ से जो खबर निकल के आई है वो ये है कि यहाँ पर इसकी 1.8 लाख यूनिट बिक गई हैं, जो कि पिछले जब से लॉन्चिंग से लेकर इस हफ्ते तक ऐसा हुआ है। मतलब मतलब आदमी भर भर के सिर्फ Realme 7 ही आजकल खरीदना चाह रहा है। इसका रीजन ये है कि प्राइस यहाँ पर थोड़ा सा कम रहता है और Realme 6 थोड़ा सा आउटडेटेड है, क्योंकि जब सीरीज चलती है तो आप खुद ही देख सकते हो 6 के बाद 7 आता है, तो फिर आदमी दो अगर रखे हैं एक टेबल पे फोन तो फिर आदमी Realme 7 को पिक करेगा। और सच पूछो तो अंतर यहाँ पर कोई खास नहीं है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं हो रहा है कि Realme 7 आजकल बहुत ज़्यादा लोग पसंद कर रहे हैं। तो अगर आप भी Realme 7 खरीदने का मूड बना रहे हो तो अच्छी चॉइस है, आप जाकर एक बार इसकी अनबॉक्सिंग देखिए, उसके बाद आप जो है इसे खरीद सकते हैं। अगली खबर निकल के आती है, ये रहती है सैमसंग की तरफ से। और भाई फोल्ड फोन जो है यहाँ पर सैमसंग के लिए अलग ही पनौती बना हुआ है और यहाँ पर जो है काफ़ी महंगा पड़ता है और पिछला फ़ोन भी बहुत सारे लोगों ने खरीदा, लेकिन कुछ लोगों को मज़ा नहीं आया, कुछ लोगों की स्क्रीन में गड़बड़ आई। तो यहाँ पर आ चुका है फोल्ड 2, जिसकी प्राइसिंग के बारे में पता चल गया है। ये प्राइसिंग बहुत सस्ती रहती है, मतलब आप जो है इसे सिर्फ डेढ़ लाख रुपए में खरीद सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, सही सुना, इतने में हो सकता है नॉर्मल आदमी तो जो है दस दस हज़ार के जाने कितने फ़ोन खरीद डाले और डेढ़ लाख का यहाँ पर फोल्ड 2 आपको मिलने वाला है। तो वही अमीरों के शौक हैं, वो कर सकते हैं, वो कुछ भी करें, लेकिन मुझे नहीं लगता कि यहाँ पर समझदारी होगी ये सैमसंग गैलेक्सी फोल्ड 2 लेना। तो लेकिन अगर आपके पास पैसे हैं, आप शौक करना चाहते हैं, बेहतरीन technology चाहते हैं, तो फिर आप इसे पिक कर सकते हैं। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं यहाँ पर कमाल की रहेगी। नेक्स्ट अगर चला जाए तो भाई रिलायंस के बारे में यहाँ पर खबर है कि भाई रिलायंस और अमेजॉन के बीच में एक छोटी सी डील हो सकती है, जहां पर रिलायंस अपने 20 बिलियन के शेयर जो है अमेजॉन को बेच सकता है, यानी कि 20 बिलियन की हिस्सेदारी वो जो है अमेजॉन के साथ शेयर करेगा, जिसमें देखा जाए तो 40% हिस्सेदारी जो है वो अमेजॉन को दे सकता है। इसके पीछे रीजन क्या है ये मैं आपको बताना चाहूंगा, क्योंकि अभी हाल ही में जियो मार्ट लॉन्च हुआ है और ये कहीं ना कहीं एक कॉम्पिटिटर आ रहा है यहां पर अमेजॉन डॉट डॉट इन का। तो ये चीज कहीं ना कहीं चाहते हैं मुकेश अंबानी जी की कहीं ना कहीं अमेजॉन को साथ में लेके काम करने में बहुत ज्यादा भलाई है, क्योंकि अमेजॉन एक बहुत बड़ा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म है और जियो मार्ट को अगर एस्टैब्लिश करना है तो कहीं ना कहीं अमेजॉन की मदद तो चाहिए ही चाहिए होगी। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं रहती है। आगे आने वाले समय में देखेंगे कि क्या खास रहता है। आप मुझे कमेंट करके बताओ, क्या आपने अभी तक जियो मार्ट की वेबसाइट को विजिट किया है और विजिट किया भी है तो वहां से आपने क्या खरीदा है, तो बताइएगा अपने एक्सपीरियंस कैसे रहते हैं। फिलहाल आज की खबरें इतनी ही रहेंगी, बाकी खबरें तो बहुत सारी हैं, लेकिन अगले हफ्ते मैं फिर हाजिर होऊंगा पूरे हफ्ते की एकदम tech news लेकर। लेकिन पूरे हफ्ते आपको ये tech now सीरीज तो मिलती रहेगी, जहां पर आपको मिलेंगे एक से बढ़कर एक कमाल इंफॉर्मेशन। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और इस सीरीज को फॉलो करते रहिएगा, बेल आइकन को दबाइएगा। तो फिलहाल आपसे विदा लेते हैं, अब मिलते हैं अपने नेक्स्ट, नेक्स्ट एपिसोड में। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।